Hello friends, Competition Community के CG S I prelims programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan. आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं CG S I exam को टारगेट करते हुए जनरल science के अंतर्गत केमिस्ट्री के पहले हमारे लेक्चर को, जिसमें कि आज हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल किए हैं आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन, इनमें से कौन उपधातु है? Which of the following metalloid, arsenic, antimony, boron और उपरोक्त सभी। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखिएगा। जब भी यहाँ पे उपधातु या मेटलॉइड की बात करते हैं तो उपधातु किसे कहते हैं? उपधातु यानी मेटलॉइड मतलब इनके आधे गुण मेटल जैसे होंगे, आधे गुण नॉन मेटल जैसे होंगे, दोनों का एक मिश्रित रूप वहां पे देखने को मिलेगा, दोनों के गुणधर्म को वो प्रदर्शित करते हैं। कुल संख्या कितनी है? सेवन है। मेटलॉइड की कुल संख्या कितनी है? सात है। इसे कैसे याद रखेंगे, क्या क्या है? तो देखिए हमारे पास एक इसका निमोनिक्स है, वो निमोनिक्स आप जरूर लिख लीजिए, है ना। बोले शिव जी ऐसे, ठीक है, बोले शिव जी ऐसे सब तेरे पुण्य, ठीक है, शिव जी कहते हैं सब तुम्हारे पुण्य है कह रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको किस प्रकार लिखेंगे, बोले से यहाँ पे बोरान, ठीक है, शिव जी से आया है si सिलिकॉन, जी से आया है जर्मेनियम, ए से आया है आर्सेनिक, ठीक है, चार हमारे पास मेटलॉइड आ गया। उसके बाद एस बी मतलब यहाँ पे क्या है, एस बी मतलब एंटीमनी, ठीक है, और तेरे मतलब यहाँ पे टेलुरियम और पुण्य मतलब यहाँ पे पोलोनियम। तो देखिए क्या क्या है इसमें, आर्सेनिक, एंटीमनी, बोरान, है ना, तो यहाँ पे बोरान है ना, आर्सेनिक और एंटीमनी ये सब है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, D is the right answer. Clear हो गया आप सभी को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सुमेलित है, मैच पेयर इज इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे साइंटिस्ट का नाम दिया जिन्होंने डिस्कवर किया है। तो इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो अगर यहाँ पे देखें इलेक्ट्रॉन को किसने डिस्कवर किया, तो इलेक्ट्रॉन को जे जे थॉम्सन साहब ने डिस्कवर किया था, डिस्कवर किया था। तो पहला तो मैच ऑप्शन नहीं है। प्रोटॉन, तो प्रोटॉन को देखते हैं कि वहाँ पे दो नाम आता है, कई बार आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि रदरफोर्ड है या गोल्डस्टीन है, आपको आंसर गोल्डस्टीन लेना है। किसका? प्रोटॉन का, है ना। गोल्डस्टीन साहब के बाद उनमें रदरफोर्ड साहब का भी योगदान है, लेकिन आपको गोल्डस्टीन प्रोटॉन को उन्होंने सबसे पहले डिस्कवर किया था, इसलिए उनका नाम जाता है, ठीक। तो ये भी गलत ऑप्शन है। न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन की खोज, yes this is the correct option, neutron की खोज चैडविक ने किया था। और नाभिक यानी न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो न्यूक्लियस की खोज की थी उन्होंने रदरफोर्ड साहब ने किया था, ठीक है, रदरफोर्ड साहब ने किया था। क्लियर हो गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें कि यहाँ पे देखिए इनमें से किसमें ऋणावेश होता है? Which of the following has a negative charge? Alpha Kiran, beta Kiran, gamma किरण या एक्स किरण। ठीक है, ये देखिए एक वर्ड आप सुनते होंगे radio active element, radio active तत्व। तो रेडियो एक्टिव तत्व, मान लो ये कोई रेडियो एक्टिव तत्व है, ये हमेशा क्या करते हैं, कुछ किरणों का उत्सर्जन करते हैं। इसमें एक अल्फा, बीटा और गामा होता है। ठीक है, अल्फा में हमेशा याद रखिएगा पॉजिटिव चार्ज होता है, गामा में नेगेटिव चार्ज होता है और गा-, बीटा में नेगेटिव चार्ज होता है, गामा में नो चार्ज होता है, कोई चार्ज नहीं होता। तो देखते हैं यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है। तो बीटा यहाँ पे दिया हुआ है, नेगेटिव चार्ज पूछा है, तो B is the right answer. अब एक्स किरण बच गया है, तो एक्स किरण में भी कोई चार्ज नहीं होता। इस एक्स किरण की खोज किसने की थी? डब्ल्यू रॉन्टजन ने की थी। सबसे पहले नोबेल प्राइज प्राप्त करने वाले साइंटिस्ट वही डब्ल्यू रॉन्टजन है, जिन्होंने एक्स किरण की खोज की थी। क्लियर हो गया। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं कि रेडियो धर्मिता की इकाई क्या है। What is the unit of radioactivity? तो रेडियो एक्टिविटी, ये बात आ ही रही है, रेडियो एक्टिव जो ऐसे रेडियो एक्टिव तत्व जो अपने स्थायित्व प्राप्त करने के लिए, स्टेबिलिटी प्राप्त करने के लिए अल्फा बीटा गामा किरणों का एमिशन यानी उत्सर्जन करते हैं ताकि वो स्थायित्व को प्राप्त कर सके, तो इसे, इसी प्रॉपर्टी को रेडियो एक्टिविटी कहा जाता है, रेडियो धर्मिता कहा जाता है। चूंकि इस की जो खोज की थी किसने की थी? हेनरी बैकरल साहब ने की थी, हेनरी बैकरल। तो इसलिए याद रखिएगा कि इनको पहले क्या था, अल्फा बीटा गामा ना कह के बैकरल किरणें कह दिया जाता था। ठीक है, तो उन्हीं को समर्पित करते हुए इसकी इकाई क्या है, बैकरल है। बैकरल इसका क्या है, यूनिट है। एंगस्ट्रॉन्ग किसके लिए यूज किया जाता है? तरंग दैर्ध्य। तरंग दैर्ध्य समझते हैं, वेवलेंथ। जैसे कि कोई आ, क्या होता है कि आप तरंग जानते हैं, इस प्रकार ऐसा तरंग जाता है ना, वेव, तो यहाँ पे दो रिज या दो फरो के बीच की दूरी, ये दूरी क्या होती है, तरंग दैर्ध्य, या यहाँ पे ये बीच की दूरी कहेंगे तो वो है तरंग दैर्ध्य। इसको किस में मापा जाता है, एंगस्ट्रॉन्ग में मापा जाता है। कैंडेला ज्योति तीव्रता, लाइट इंटेंसिटी के लिए यूज किया जाता है। फर्मी परमाणु का आकार है ना, साइज ऑफ द एटम को मेजर करने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो आंसर क्या है, D is the right answer. Clear हो गया। Move to next question. Next question देखते हैं कि, आ, लोहे पर जंग लगना किसका उदाहरण है? Rusting of iron is, is an example of galvanization, corrosion, polymerization या फिर नन ऑफ दिस। बहुत आसान सा प्रश्न है। इसका आंसर क्या है, संक्षारण या कोरोजन। ठीक है, लोहे पर जंग लगने से बचाने के लिए हम उस पर क्या करते हैं, जस्ते की यानी जिंक की परत चढ़ा देते हैं ताकि उस पर क्या करे, उस पर लोहे पर जंग ना लगे। उस क्रिया को गैल्वेनाइजेशन या गैल्वनीकरण कहते हैं। लेकिन संक्षारण इसका आंसर है जिसमें कि वो लोहे पर जंग लगता है, है ना। तो र-, जो है, लोहे पर जो जंग लगता है, कोरोजन जो उदाहरण है, उसमें कौन सा यौगिक बनता है अगर आपको पूछा जाए तो याद रखना फेरिसो फेरिक, फेरिसोफेरिक ऑक्साइड इसका नाम है। संक्षारण में कौन सा यौगिक बनता है? तो फेरिसोफेरिक ऑक्साइड। कैसे याद रखेंगे? F E two O three into X S two O. ये एक्स कुछ भी हो सकता है, पाँच दस पंद्रह बीस कुछ भी हो सकता है, लाइक वो मॉलिक्यूल्स, उसमें वाटर के मॉलिक्यूल्स ऐड हो रहे हैं, ठीक है। तो फेरिसोफेरिक ऑक्साइड बनता है संक्षारण में। संक्षारण के कुछ और उदाहरण आप जान सकते हैं कि आ, जैसे कि इसमें देख रहे हैं कि आ, लोहे का जो है वजन बढ़ जाता है, उसका क्षय होने लगता है। वैसे पीता जो है आपका तांबा जो होता है ग्रीन पड़ जाता है, कई बार आ, कहना चाहिए चांदी में क्या है वो ब्लैक हो जाती है, ये भी उसका उदाहरण है, है ना, कोरोजन का उदाहरण है संक्षारण का। अब देखते हैं कि लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछ रहा है, red litmus paper turns into the blue colour, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या ऑप्शंस है? तो लिटमस टेस्ट जो होता है ना, लिटमस टेस्ट एसिड और बेस को चेक करने के लिए यूज किया जाता है। तो बहुत कई बार मैं बता चुका हूं, अम्ल नीला को लाल करता है, अम्ल मतलब एसिड है ना, ब्लू को रेड करता है, ठीक है। ए बी आर या अनिल से याद रख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, रेड टू ब्लू कहा गया है, are to be कहा गया है, तो इसका उल्टा चलो, एसिड ब्लू टू रेड कर रहा है तो बेस क्या हो जाएगा, रेड टू ब्लू कर देगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, है ना, अम्ल होता तो लाल को नीला कर रहा है, है ना, अम्ल नीला को लाल कर रहा है, अम्ल नीला को लाल कर रहा है, ठीक। तो हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन तो पूछा है रेड टू ब्लू पूछा है, तो उसका उल्टा चलोगे रेड टू ब्लू, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्विक सिल्वर किसे कहा जाता है? The metal called a quick silver is. तो क्विक सिल्वर कहा जाता है, सिल्वर वर्ड सुनते हैं यहाँ सिल्वर का इसके साथ कोई संबंध नहीं है, तो option one is already wrong. Aluminium भी नहीं है, पारा यानी मरकरी को कहा जाता है, जिसका एटॉमिक नंबर कितना होता है 80, इसे कहा जाता है क्विक सिल्वर, है ना, याद रखिएगा। तो C is the right answer. Next question देखते हैं, किसको कृत्रिम वर्षा उत्पन्न करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है, which is use to produce the artificial rain, ठीक है। क्या क्या है, silver chloride no, silver bromide ये भी गलत है, सिल्वर नाइट्रेट ये भी गलत है, सिल्वर आयोडाइड AgI कहते हैं, ये है आपका क्या है, आर्टिफिशियल रेन, कृत्रिम वर्षा को उत्पन्न करने के लिए यूज किया जाता है। तो D is the right answer, है ना। सिल्वर आयोडाइड आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि गोबर गैस, बायोगैस में कौन सी गैस मुख्यतः होती है।
है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा दो गैस इसमें होती है, क्या क्या ऑप्शन है देखते हैं। एथिलीन नहीं होती, मीथेन होती है, कार्बन मोनोऑक्साइड गलत, कार्बन डाइऑक्साइड होता तो इसे भी हमको लेना पड़ता, ठीक है, और ये भी गलत। तो दो गैस होती है, मुख्यतः होती है, वैसे तो बाकी भी होंगे लेकिन मेन जो होती है मीथेन होती है और फिर कार्बन डाइऑक्साइड होती है, है ना। तो यहाँ पे आंसर इसको मीथेन ही ऑलवेज हमको लेना है, ठीक। चलिए, लिक्विड पेट्रोलियम गैस का मुख्य घटक है, the main component of LPG is methane, ethane, pentane या ब्यूटेन, है ना। यहाँ पे याद रखना इसका आंसर हमको लेना पड़ेगा D is the right answer. क्यों राइट आंसर है याद रखिएगा, एलपीजी का कंटेंट में दो चीजें होती है, या ब्यूटेन प्लस प्रोपेन का क्या होता है, दोनों गैस इसमें ज्यादातर भरी होती है। अब इसमें ये दोनों ही क्या है, ऑर्डरलेस है, गंधहीन है। उसके बावजूद यहाँ पे हमको क्या समझना पड़ेगा कि इसमें तो गंध आती है एलपीजी में, तो यस उसमें गंध आती है, लेकिन ब्यूटेन प्लस प्रोपेन के कारण नहीं आती, उसमें खुद हम एक अलग से केमिकल डालते हैं, उसका नाम है मिथाइल, मिथाइल मरकैप्टन, ठीक है, जिसके कारण हमको आ, कहना चाहिए घरेलू सिलेंडर में जब कभी भी लीकेज होता है तो हमको पता चलता है कि उसमें स्मेल आ रही है और फाइनली हम समझ जाते हैं लीकेज हो रहा है, ठीक है। तो मिथाइल मरकैप्टन मिलाया जाता है। तो एलपीजी का मुख्य घटक क्या है, तो ब्यूटेन वाले लेना है, तो butane is the right answer, ठीक, डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मूव कर दें। भूरा कोयला, भूरा कोयला के नाम से जाना जाता है, brown coal is also known as peat, lignite, bituminous या एंथ्रासाइट। ये ऑप्शन बड़ा इंपॉर्टेंट है और यहाँ से कुछ और बातें भी निकल के आ रही हैं। सबसे पहले इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर है लिग्नाइट, है ना, लिग्नाइट है। और आपको यहाँ पे देख रहे हैं कि एंथ्रासाइट सबसे बेस्ट टाइप का कोयला है और सबसे बेकार यानी वर्स्ट टाइप का, घटिया टाइप का कोयला कौन सा है, पिट। कैसे याद रखेंगे, इसका निमोनिक्स याद देखेंगे आप। चुपचाप क्या लिखो, एंथ्रासाइट का ए लिख दो, ठीक, बिटोमिनस का बी लिख दो, उसके बाद लिग्नाइट का एल लिख दो और पीट का पी लिख दो। हम अल्फाबेटिकली लिखे, कुछ नया काम नहीं किए। अल्फाबेटिकली ए से लेके जेड तक आप बढ़ते चलोगे तो अल्फाबेट में जो पहले आ रहा है, क्या आ रहा है भाई, एंथ्रासाइट आ रहा है। तो ये सबसे बेस्ट टाइप का कोयला है, कार्बन का प्रतिशत 80% से भी ज़्यादा होता है। और पीट कोयला है ना, सबसे बेकार टाइप का होता है, इसमें कार्बन का प्रतिशत 50% से भी कम होता है, है ना। तो सबसे बेस्ट क्या है, anthracite, the second best the bituminous, third best is the lignite, that is also known as the brown coal and peat कोयला, ठीक है, ये सबसे बेकार टाइप का कोयला होता है। क्लियर हो गया। चलिए अब ये मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अग्निशमन में कौन सी गैस प्रयोग होती है, which gas is use in fire extinguishing है ना, Helium, carbon dioxide, carbon monoxide या ऑक्सीजन। ऑक्सीजन तो तुरंत गलत होगा, क्योंकि ऑक्सीजन तो क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीकारक है, खुद भड़काने का काम करता है। तो जहाँ पे कई बार आग लग जाती है बिल्डिंग वगैरह में ना, तो ऑक्सीजन सिलेंडर वगैरह आसपास होती है, तो तेजी से आग को वो क्या कर देती है और भड़का देती है, चिंगारी भड़का देगी। और कहना चाहिए तो डी तो ऑप्शन गलत ही हो गया कि ऑक्सीजन तो फायर को बढ़ाने में काम करती है, तो यहाँ पे अग्निशमन हमको रोकना है, तो रोकने के लिए ऑक्सीजन का अपोज में यहाँ पे देखते हैं carbon dioxide, B is the right answer. ठीक है, ये हीलियम तो इनर्ट गैस है, कार्बन मोनोऑक्साइड जो है आग लगने के बाद पैदा होती है, वो धुआं जो होता है ना ब्लैक कलर का, वही तो क्या है आपका कार्बन मोनोऑक्साइड है। तो carbon dioxide को यूज किया जाता है आग बुझाने में भी, याद रखेंगे। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि प्रोड्यूसर गैस इनमें से कौन सी गैस का मिश्रण है, है ना। ये हो सकता है आपको ये थोड़ा डिफिकल्ट लगे, फिर भी ये इंपॉर्टेंट इसलिए मैंने शामिल किया। ऑप्शंस दिया हुआ है C O plus N two, C O two plus N two और C O plus S two और नन। तो सबसे पहले देखते हैं इसका आंसर जो है हमारे पास जो निकल के आ रहा है, दो चीज़ें यहाँ पे दिख रही हैं, C O plus N two ये इसका राइट आंसर है, इसे कहते हैं प्रोड्यूसर गैस, इसे कहते हैं producer gas. C O plus N two ऐसा कुछ टॉक्सिक चीज़ें कंपाउंड बन जाता है, उसके लिए कोई नाम नहीं है। और C O plus S two जब कहा जाए, इसे कहा जाता है वाटर गैस या फिर जल गैस कहा जाता है। ठीक है, ये प्रोड्यूसर गैस जो एग्जाम में पूछा, ये जो क्वेश्चन में पूछा है ना, ये एक्चुअल में एक सस्ता ईंधन के रूप में भी यूज़ होता है, आ, कई बार मेटलर्जी में भी यूज़ कर दिया जाता है। ठीक है, तो ये प्रोड्यूसर गैस याद रखना, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन, और यदि कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन होता तो वाटर गैस हो जाता। क्लियर हो गया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलिए, अक्रिय तत्व किस समूह के सदस्य हैं, inert element of member of which group. ठीक है, यहाँ पे ग्रुप का मतलब हाँ वर्ग है, कौन से वर्ग में है या कौन से ग्रुप में है। तो फर्स्ट में हमको पता ये तो हाइड्रोजन फैमिली का है। ठीक है, दूसरा हम देखते हैं कि आपका बेरिलियम जो है आपका फैमिली का है सेकंड, तो ये पहला दूसरा तो ऐसे ही गलत हो गया। अक्रिय तत्व इनर्ट गैस जो होता है, जिसमें कि हमको क्या क्या याद रखना है, है ना, वहां पे याद रखना है अट्ठारहवें ग्रुप का है, अट्ठारहवें ग्रुप को हम जीरो ग्रुप भी कहते हैं, शून्य वर्ग भी कहते हैं। तो अट्ठारह होता या जीरो होता, तो कौन सा दिख रहा है, जीरो, तो यहाँ पे ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो आपको अक्रिय तत्व क्या क्या है याद रखना चाहिए, है ना, क्या क्या है देखते हैं, हीना, नीना और करीना, का, ठीक है, हीना, नीना और करीना का एक्सरे, ठीक है, एक्सरे रंगीन, ठीक है। तो यहाँ पे ये होता है आपका इनर्ट गैस, हीना, नीना और करीना का एक्सरे रंगीन, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक, इतना याद रखेंगे। ये है आपका अठारहवें वर्ग या फिर जीरो ग्रुप, अक्रिय तत्व कैसे कहते हैं, ठीक है, इनको नोबल गैस भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, ठीक, कि सबसे भारी धातु है, द हैवीएस्ट मेटल, मेटल पूछा यहाँ पे, तो सबसे भारी धातु की बात यहाँ पे करते हैं तो देखिए एक नाम है यहाँ पे ऑस्मियम। ऑस्मियम क्या होता है, इसका राइट आंसर है सबसे हैवीएस्ट मेटल है। इसके बाद देखिए यहाँ पे लिथियम दिख रहा है, तो लिथियम सबसे लाइटेस्ट मेटल है, सबसे हल्की धातु है। लेकिन यहाँ पे जब हल्का तत्व कह दिया जाए, लाइटेस्ट एलिमेंट कह दिया जाए, तो हाइड्रोजन सबसे क्या है, लाइटेस्ट एलिमेंट है। ये सबसे हल्का तत्व, यह सबसे हल्का धातु, ये सबसे हैवी क्या है, क्या है आपका सबसे हैवी मेटल, सबसे, अ, जो है वजनी वाला धातु। क्लियर हो गया? तो C is the right answer. Caustic soda का सामान्य रासायनिक सूत्र है, the chemical formula of caustic soda. Caustic soda क्या बनाने के लिए यूज किया जाता है? कपड़े धोने का साबुन बनाने के लिए यूज किया जाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका राइट आंसर है, ठीक है। दो वर्ड याद रखना, कास्टिक सोडा कहा जाए तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और कास्टिक पोटास कह दिया जाए तो उस केस में कैसे लिखेंगे, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना, सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो कास्टिक सोडा, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है तो कास्टिक पोटास, ठीक। ये तो सोडियम क्लोराइड क्या है आपका नमक है। ये देखिए सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है ना कह दिया जाता है, तो इसे और क्या नाम से सोडियम बाइकार्बोनेट भी कह दिया जाता है। खाने का सोडा का फॉर्मूला है, है ना, खाने का सोडा बाई खाना बनाती है, इसे याद रख लेना, ठीक है, जब हम, अ, इसे देखते हैं तो। और N A two C O three है तो यहाँ पे ये क्या है, सोडियम कार्बोनेट है, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट है। ये क्या है, धोने का सोडा, धावन सोडा या वॉशिंग सोडा, ठीक है, ये बात आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट चलते हैं आगे, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 17, बेकिंग सोडा। अब बेकिंग सोडा मतलब ही खाने का ही सोडा हो गया, तो खाने का सोडा भी देखे थे, क्या देखे थे, सोडियम क्लोराइड था क्या, नहीं। सोडियम सल्फेट था क्या, नहीं। सोडियम कार्बोनेट, ये तो धोने का सोडा है तो ये भी गलत है। सोडियम बाइकार्बोनेट है ना, N A H C O three है ना, या इसे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कहते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं। D is the right answer. Clear हो गया। उसके बाद देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 18, विरंजक चूर्ण ब्लीचिंग पाउडर है, क्या क्या है, C A O C L, C A O C L three, C A O C L two, C O C L four, ठीक है। कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड या कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी कहते हैं। ब्लीचिंग इसे ये थोड़ा डिफिकल्ट है आपके लिए हो सकता है। ब्लीचिंग पाउडर का formula B is the right answer, calcium hypochlorite या ऑक्सीक्लोराइड हम कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका B is the right answer.
चलिए last slide of today's session की भूपर्पटी में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? Most commonly found element in the earth crust is iron, aluminium, calcium या जिंक। क्या क्या है ऑप्शन देखते हैं यहाँ पे क्या इसका उत्तर है। तो आपको तीन बातें याद रखनी है, तीन इंपॉर्टेंट मेटल। एक का नाम है एल्यूमिनियम, ये सबसे ज़्यादा पाया जाता है। और उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं एल्यूमिनियम के बाद दिख रहा है क्या दूसरा, दैट इज कि क्या दिख रहा है यहाँ पे, ये है आपका क्या है आयरन यानी कि लोहा। और तीसरा यहाँ पे देख रहे हैं क्या दिख रहा है आपका कैल्शियम, ठीक है। सबसे ज़्यादा पाया जाता है सेवन परसेंट, मतलब पूरे पृथ्वी के अर्थ क्रस्ट पे, भूपर्पटी पर सबसे ज़्यादा सात प्रतिशत क्या पाया जाता है एल्यूमिनियम। दूसरा पाया जाता है चार प्रतिशत क्या है आयरन, और तीन प्रतिशत पाया जाता है कैल्शियम। तो तीन चार सात, इस प्रकार आप याद रखिएगा एल्यूमिनियम, आयरन और कैल्शियम का, ठीक। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला एल्यूमिनियम बी। लोहे का सबसे शुद्धतम रूप क्या है? बहुत आसान सा है। लोहे का सबसे आसान, जो सबसे प्योर फॉर्म ये होता है वो क्या है आपका पिटवा लोहा, रॉट आयरन, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा। स्टील तो क्या है शुद्ध रूप है ही नहीं, उसमें क्या है आयरन के साथ कार्बन फिर क्रोमियम वगैरह मिला देते हैं, स्टेनलेस स्टील में निकिल क्रोमियम सब मिला देते हैं, तो ये गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखिएगा पिटवा लोहा रॉट आयरन जो है सबसे, आप देखते हैं कि वो सबसे अच्छा प्रकार का पिटवा लोहा जो है सबसे शुद्धतम रूप है। क्लियर हो गया। तो आज के सेशन में हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। Thank you so much, have a nice day.